नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके हरियाणा में चरखी दादरी जिले के बाढड़ा कस्बे में 27 अगस्त को मुस्लिम युवक साबिर मलिक की गोमांस खाने के शक में हत्या की गई। वह गाय का मांस नहीं था, इसका पता लैब रिपोर्ट से चला है। साबिर पश्चिम बंगाल का रहने वाला था। पुलिस इस मामले में दो नाबालिगों समेत 10 आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। आरोप हुए कि इन्होंने कबाड़ देने के बहाने साबिर को बुलाया और पीट पीट कर मार डाला। मामले का खुलासा तब हुआ जब 31 अगस्त को मारपीट का एक वीडियो वायरल हुआ। इसमें पता चला कि आरोपियों ने साबिर समेत दो युवकों की डंडों से पिटाई की थी। पूछताछ में आरोपियों ने दावा किया था कि साबिर और उसके साथी गोमांस खाते हैं। हिंदू संगठनों से जुड़े इन आरोपियों ने यह भी कहा था कि उनके बर्तनों से गोमांस मिला। पुलिस ने इस मांस को जब्त कर इसके सैंपल जांच के लिए भेजे थे। बाड़ा के डीएसपी भारत भूषण ने बताया कि मांस के सैंपल जांच के लिए फरीदाबाद की लैब को भेजे गए थे। हमें वहां से उसकी रिपोर्ट मिली है। ये प्रतिबंधित मांस नहीं था। हमने 10 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। जल्द ही कोर्ट में चालान पेश करेंगे। लैब की रिपोर्ट को भी चालान के साथ कोर्ट में सबमिट किया जाएगा। छह आरोपियों की गिरफ्तारी बाकी है। गोमांस के शक में युवक की हत्या के बाद ये मामला राष्ट्रीय स्तर पर उठा। इसके बाद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने घोषणा की कि साबिर मलिक के परिवार को एक सरकारी नौकरी दी जाएगी। तृणमूल कांग्रेस नेता कुणाल घोष ने कहा था कि दक्षिण चौबीस परगना जिले के बासंती इलाके के रहने वाले साबिर मलिक को गोमांस खाने के शक में भाजपा शासित हरियाणा में उन्मादी हिंसा में मारा गया। ममता के आदेश पर तृणमूल प्रतिनिधिमंडल ने परिवार से मुलाकात की थी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।